Hello everybody, welcome to my channel JK online tips. आज की इस वीडियो में हम कक्षा 12 के political science से 50 मस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चंस लेके आए हैं, जो आगामी एग्जाम के लिए VVI होगा आप लोगों के लिए। तो आइए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन मेरे पास है, उन्नीस उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था थी? तो देखिए, what kind of party system was there in India till 1967। ठीक, तो इसका करेक्ट आंसर होगा वन पार्टी डोमिनेंस, यानी एक आधिपत्य दल की व्यवस्था थी उस समय 1967 के लमसम में, है ना। यानी कि कांग्रेस की प्रभुत्व था लगातार 1952 से 1952 से ये 1967 तक लगातार लगातार इनकी सत्ता थी। और पहला जो आम चुनाव हुआ था वो उसमें से 364 सीट, दूसरा जो हुआ था आम चुनाव वो 371 और तीसरा जो हुआ था वो 361, और जो 1967 का आम चुनाव हुआ था उसमें 283 सीट प्राप्त हुआ था लोकसभा में कांग्रेस को। ठीक, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के समक्ष राष्ट्र निर्माण की कौन सी चुनौती थी? तो देखिए, विविधताओं से भरे समाज को एकता के सूत्र में बांधे जाने की चुनौती, दूसरा था लोकतंत्र को बनाए रखने की चुनौती, और तीसरा था आर्थिक विकास करना और गरीबी को उन्मूलन करना। ये सभी चुनौती चैलेंज था हमारे देश के बीच में, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ। अगला देख लीजिए, ये क्वेश्चन है, सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो देखिए, सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं? Khan Abdul Ghaffar Khan, option number three इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, स्वतंत्र भारत स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Mountbatten. Lord Mountbatten, who was the first governor general of independent independent India independent India, तो लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गोवा भारत संघ का राज्य, गोवा भारत संघ का राज्य किस वर्ष बना? तो देखिए, गोवा भारत संघ का राज्य 1987 यानी पच्चीसवां राज्य बना था। गोवा पच्चीसवां ट्वेंटी फाइव राज्य बना था और ये तीस मई तीस मई 1987 में बना था। ठीक है, आज़ादी के 14 साल तक, आज़ादी के 14 साल के बाद तक इस पर पुर्तगाली आधिपत्य जमाए हुए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी गई है? तो भारत में लौह पुरुष की संज्ञा iron man of India, iron man of India किसे कहा गया है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा गया, क्योंकि पाँच सौ पैंसठ, फाइव हंड्रेड सिक्सटी फाइव देसी रियासत को एक करने में इनका भूमिका बहुत महत्वपूर्ण था। इसी के उपलक्ष्य में नरेंद्र मोदी ने केवड़िया यानी गुजरात में एक सौ बेरासी फीट ऊंचा, एक सौ बेरासी फीट ऊंचा स्टैचू ऑफ यूनिटी का अनावरण किया है, है ना। चलिए अगला देख लीजिए। भारत में यह, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो देखिए भारत में हरित क्रांति का जनक, the founder of the green revolution, ठीक, इन इंडिया। तो इसका करेक्ट आंसर होगा M S Swaminathan, M S Swaminathan, M S Swaminathan इसका करेक्ट आंसर होगा। और हरित क्रांति में विशेष करके गेहूं, बाजरा, धान, मक्का तथा ज्वार के उत्पादन में आशातीत वृद्धि हुई थी। और इसके पिता नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? बोरलॉग को कहा जाता है इस हरित क्रांति के पिता। करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। इसका करेक्ट आंसर होगा 6 अगस्त, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा कहाँ है? तो मैकमोहन रेखा कहाँ है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। Where is the McMahon line? तो अरुणाचल प्रदेश। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने किस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? शिमला समझौता, यानी कि on which agreement did prime minister Lal Bahadur Shastri sign? Shimla agreement या इंडिया पाकिस्तान एग्रीमेंट या सिंधु रिवर एग्रीमेंट या ताशकंद एग्रीमेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये ताशकंद एग्रीमेंट 1966। ठीक, 1966 में, यानी कि, अ, दस जनवरी, 10 जनवरी 1966 में हमारे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने इस पर हस्ताक्षर किए थे, जो कि एक शांति समझौता था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है, नीचे के देशों में, नीचे के देशों में आसियान का सदस्य कौन नहीं है? तो देखिए आसियान का मतलब होता है association of South East Asian nation, जिसकी स्थापना हुआ था आठ अगस्त, आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। इसको भी याद रखना है, हो सकता है ये भी क्वेश्चन में आ जाए। 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को स्थापना हुआ था और वर्तमान में अभी 10 देश है, जिसमें कि श्रीलंका नहीं है, इंडोनेशिया है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, जबकि श्रीलंका नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन बना? तो देखिए, नेहरू के निधन के बाद कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाए गए थे उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक, उन्नीस सौ चौंसठ में बनाए गए थे गुलजारी लाल नंदा, ठीक। इसके बाद फिर दोबारा भी कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने थे लाल बहादुर शास्त्री, यानी उन्नीस सौ छियासठ के बाद, ठीक है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें है गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया? तो गरीबी हटाओ का नारा उन्नीस सौ इकहत्तर में जो आम चुनाव हो रहा था ना, उसी में इंदिरा गांधी दी थी गरीबी हटाओ का नारा, इसी पर वो चुनाव जीती थी। चलिए इसी के इनके बाद राजीव, इंदिरा गांधी के बाद राजीव गांधी भी इस ये स्लोगन्स को अपनाए थे गरीबी हटाओ का। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में, भारत में प्रतिबद्ध नौकरशाही के विचार का समर्थन किसने किया था? तो नौकरशाही का विचार के समर्थन भी इंदिरा गांधी की थी, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है हमारे पास, जब जनता सरकार बनी, जब जनता सरकार बनी तब प्रधानमंत्री पद किसे मिला? तो देखिए जब जनता सरकार बनी थी, अब देखिए इसमें जो जनता सरकार बनी थी वो पंद्रह चौबीस मार्च है ना, चौबीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर, ठीक, से अट्ठाईस जुलाई, अट्ठाईस जुलाई, अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ उनासी तक दो साल तक रहा था इनकी सरकार, मोरारजी देसाई की, गैर कांग्रेस सरकार। ये <clears throat> आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इस क्वेश्चन में है संविधान में बयालीसवां संशोधन कब हुआ? तो बयालीसवां संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इस क्वेश्चन में है 1977 इलेक्शन जो हुआ था 1977 में लोकसभा का, तो इसमें कहता है in nineteen seventeen seven, seventy seven election which political party got the maximum seat, maximum seat किसे मिला था? तो मैक्सिमम सीट मिला था जनता पार्टी को, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा जनता पार्टी को, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? संपूर्ण क्रांति का नारा कौन दिया था? जयप्रकाश नारायण। किसके विरुद्ध दिए थे? इंदिरा गांधी के खिलाफ। किसके विरुद्ध दिए थे? इंदिरा गांधी के खिलाफ दिए थे। संपूर्ण क्रांति का नारा कौन दिए थे? जयप्रकाश नारायण। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जय जवान जय जवान जय किसान का नारा किसने दिए? तो जय जवान जय किसान के नारा जिस समय भारत पाकिस्तान युद्ध हो रहा था ना 1965 में, तो भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान दिए थे लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान का नारा। ठीक, देख लीजिए ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें है इसमें है Bharat which is the main reason for the rise of regional party in India. देखिए रीजनल पार्टी का जो राइज हुआ था, रीजनल पार्टी का राइजेशन जो हुआ, राइज हुआ था, वो उदय जो हुआ था वो क्यों हुआ, क्या कारण था? कांग्रेस नेतृत्व का पतन या क्षेत्रीय असंतुलन, भारत की संघीय व्यवस्था या बहुदलीय व्यवस्था। तो देखिए इसमें कांग्रेस नेतृत्व का पतन हो रहा था, मैंने कांग्रेस का पतन हो रहा था, इसलिए रीजनल पार्टी का उदय हुआ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है Anand, what is the disputable point in Anandpur Sahib proposal of 1973। तो देखिए एक आपत्तिजनक बिंदु था, कब? 1973 के आनंदपुर साहब प्रस्ताव में। तो इसमें क्या था, आनंदपुर साहब प्रस्ताव में क्षेत्रीय स्वायत्तता की बात उठाई गई थी। ठीक, अगर इसको ऐसे समझें तो ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया था स्वर्ण मंदिर पर। ठीक, और <clears throat> यानी कि आनंदपुर साहब प्रस्ताव जो था ना, इसमें सिख एक पृथक कौम माने एक नेशन, एक सेपरेट नेशन की मांग कर रहा था। ठीक, और बाद में ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया था स्वर्ण मंदिर पर, क्योंकि वहाँ पे आ, ये आतंकवादी उसको घेरा हुआ था, है ना, जो इंदिरा गांधी का मौत के कारण बना था। सिख उनके बॉडीगार्ड थे, वही उनको इकतीस अक्टूबर इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को मार गिराए थे। बहुत सारा दंगा भी हुआ था इसमें। तो देखिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष मिजोरम, किस वर्ष मिजोरम भारत संघ का राज्य बना? तो देखिए किस, ये बना था फरवरी उन्नीस सौ सतासी में। ठीक, फरवरी उन्नीस सौ सतासी में बना था तेईसवां राज्य। कितना राज्य बना था? तेईसवां राज्य बना था। ठीक है, तेईसवां राज्य बना था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। देख लीजिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का निर्माण भाषा के आधार पर हुआ है? तो किस राज्य का निर्माण भाषा के आधार पर हुआ था? तो देखिए भाषा के आधार पर जो पहला राज्य बना था राज्य पुनर्गठन आयोग के द्वारा, वो आंध्र प्रदेश था। वो क्या था? आंध्र प्रदेश। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए उस समय जो अध्यक्ष थे वो फजल अली थे। कौन थे? फजल अली। किस समय? 10 अक्टूबर उन्नीस सौ, देखिए फजल अली 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक, उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक, इसी समय बना था आंध्र प्रदेश राज्य भाषा के आधार पर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक दल का पुनर्जन्म कहा जाता है? यानी कि भारत बीजेपी जो बना है, बीजेपी भारतीय जनता पार्टी, वो किसका पुनर्जन्म यानी कि रीबर्थ, जिसको बोलेंगे रीबर्थ, तो ये किसका रीबर्थ था? तो जनसंघ का। जनसंघ का स्थापना किया था ये, ये होगा जनसंघ का श्यामा प्रसाद मुखर्जी। कौन किए थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी किए थे जनसंघ का स्थापना, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। निम्नलिखित में कौन नेता बी पी सिंह के सरकार में उप प्रधानमंत्री थे? बी पी सिंह के, देखिए इसमें है कौन नेता, who among the following was the deputy prime minister in VP Singh government. तो वीपी सिंह गवर्नमेंट में उप प्रधानमंत्री कौन थे? उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा देवीलाल, ठीक, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा देवीलाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है किस प्रधानमंत्री ने, which prime minister of India adopted the mixed economy model, mixed economy model अपने विकास प्रतिभा ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का सूत्रपात किया था, मिश्रित अर्थव्यवस्था का सूत्रपात किया था। तो इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है which incident took place on six December 1992, यानी कि कौन सी घटना हुई थी 6 दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे में? तो इसका करेक्ट आंसर होगा डोमिनेशन ऑफ बाबरी मस्जिद, ठीक है, डिमोलाइजेशन ऑफ बाबरी मस्जिद, बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ था, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है अमनेस्टी इंटरनेशनल, अमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो अमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है ये देख देखना है। तो इसका मुख्यालय है लंदन में, ठीक, ऑप्शन उसका थ्री करेक्ट आंसर है। और लंदन कहाँ पे है? यूके में, यूनाइटेड किंगडम में, ठीक, option number three. Next question देख लीजिए।
विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाता है? विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाते हैं? Which is when is the world human right day celebrated, right day celebrate, human right day celebrated. तो इसका करेक्ट आंसर होगा 10 दिसंबर, इसका आंसर होगा 10 दिसंबर। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला गुट निरपेक्ष आंदोलन कहाँ हुआ था? पहला where was the first non aligned meet held, यानी मीटिंग हेल्ड। तो पहला गुट निरपेक्ष आंदोलन सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो पहला गुट निरपेक्ष आंदोलन जो हुआ था वो हुआ था 1961 में, ठीक है, जानकारी के लिए बता देता हूँ, 1961 में हुआ था और ये बेलग्रेड में हुआ था, यूगोस्लाविया। बेलग्रेड कहाँ है? यूगोस्लाविया में है, ठीक, ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which, which Indian leader led the foundation of non alignment, यानी गुट निरपेक्षता की नींव रखने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू इसका करेक्ट आंसर होगा। गुट निरपेक्षता की नींव रखने में, यानी कि किसी भी देश से ईर्ष्या नहीं है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गुटनिरपेक्ष, प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए पहला जो गुटनिरपेक्ष, अ, आंदोलन हुआ था उस, उसमें युगोस्लाविया के राष्ट्रपति थे, अ, मार्शल टीटो, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति थे, यही पहला ये प्रेसिडेंट थे, चेयरमैन थे, chairman who was the chairman of the first non alignment alignment meeting, meeting mean ये मीट, तो मार्शल टीटो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोग ध्यान से देख लीजिए सभी क्वेश्चन को, है ना। 1917 who established socialist republic in USSR, मतलब रूस में, यूएसएसआर मतलब रूस में 1917 में, 1917 में समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की है? तो लेनिन किए थे, ये समाज सुधारक थे, है ना। 34 का हो जाएगा लेनिन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है मेरे पास, पोलैंड, पोलैंड में सॉलिडोरिटी, सॉलिडोरिटी रिवॉल्यूशन आंदोलन का नेतृत्व किसने किया है ना पोलैंड में? तो देखिए लेच वलेसा या ब्रेजनेव या मार्शल टीटो या गोमुल्का, तो इसका करेक्ट आंसर होगा लेच वलेसा, है ना, लेच वलेसा 35 का ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, who gave the mantra of glasnost and perestroika, perestroika के मंत्र किसने दिया था? ये होगा इसका इसका करेक्ट आंसर होगा गोर्बाचोव। कौन दिया था? गोर्बाचोव, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अमेरिका का वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? देखिए विल्सन तो नहीं है, क्लिंट, क्लिंटन नहीं है, डॉन, डॉन ये इनमें से कोई नहीं, या डोनाल्ड ट्रंप, तो इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक, क्योंकि जो बाइडन है, अभी का जो प्रेजेंट है वो जो बाइडन है। कौन है? जो बाइडन। देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसमें है ही नहीं, इनमें से कोई नन ऑफ these होगा ऑप्शन, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें दिया हुआ है यानी in which nation did the Taliban establish its rule in nineteen sixty, nineteen ninety six and America demolished in 2001। Taliban ने किस देश में अपना शासन स्थापित किया और 2001 में अमेरिका ने उसे मिटा दिया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक। तालिबान ने, अ, अपना शासन स्थापित किया और 2001 में इसे हटा दिया, यानी छियानवे पाँच पाँच साल में ये हटा दिया गया, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुवैत को, कुवैत को किस राज्य से, किस राज्य के अवैध चंगुल से मुक्त किया गया? Which state captured Kuwait illegally from which it was freed, freed later, ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका इराक। इराक कुवैत पर अधिकार यानी अवैध चंग, अवैध कब्जा किया हुआ था। इसका करेक्ट आंसर होगा इराक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। In which year, in which year was NATO established? NATO की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो नाटो की स्थापना किस वर्ष की गई थी? आ, ये देखिए नॉर्थ, इसका नाटो का फुल फॉर्म था नॉर्थ, नॉर्थ अटलांटिक, देखिए NATO N A T O है ना, N A T O, N A T O माने north, N for North Atlantic Treaty और ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। इस उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन की स्थापना, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन की स्थापना चार अप्रैल, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, ठीक, उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। और इसका मुख्यालय कहाँ? ब्रुसेल में है। इसका मुख्यालय जान लीजिए ब्रुसेल यानी बेल्जियम में है, ब्रुसेल में है, ब्रुसेल मतलब ये बेल्जियम होता है, ठीक, ब्रुसेल बेल्जि-, बेल्जियम में है, ये बेल्जियम में है, ठीक, याद रखेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर in which year did the terrorist attack the World Trade Center in USA, USA, USA में जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था अमेरिका के यानी यूएसए में, उस पर आतंकवादियों का हमला कब हुआ था? तो 11 सितंबर 2001 में हुआ था, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुए थे? तो देखिए इसको देख लीजिए, इसमें सबसे पहले जो स्थापना हुआ था वो 24 अक्टूबर को हुआ था, ठीक है, 24 अक्टूबर, ये 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक, ये यूएनओ का स्थापना हुआ था। अब देखिए स्थापना हुआ था और इसमें 50 कंट्री, शुरू शुरू में 50 कंट्री भाग लिया था, याद रखेंगे। और इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क, अमेरिका में है, न्यूयॉर्क में है, है ना, इसको भी याद रखेंगे। और न्यूयॉर्क कहाँ है? यूएसए में है, अमेरिका में है, याद रखेंगे। और इसमें प्रेजेंट में 193 देश कंट्रीज शामिल हैं, ये भी याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, आर्थिक, आर्थिक एक सामाजिक परिषद में कितने सदस्य हैं? आर्थिक एवं, है ना, एवं होगा यहाँ। तो देखिए आर्थिक एवं सामाजिक परिषद जो है ना, ये यूएनए का ही भाग है, यानी संयुक्त राष्ट्र का मुख्य अंग है, ठीक। इसमें चौवन सदस्य हैं, कितना सदस्य है? चौवन। ये ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। ये अगला क्वेश्चन है मेरे पास, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो द हेग में है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है, इसमें 100, जिसको हम शांति महल कहेंगे, द हेग में कहाँ पे है? द हेग शांति महल, शांति महल, उस महल को क्या बोलेंगे हम? शांति महल, याद रखेंगे। और इसका जो मुख्यालय है द हेग हो गया, शांति महल। और <clears throat> ये संगठन में एक सौ तिरानवे सदस्य देश है, है ना। और जोआन डोनांग, जोनान डोआन डोनोग, जोआन डोनोग जो अमेरिका के हैं, वो अभी अध्यक्ष हैं, वर्तमान में प्रेजेंट में ये अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, याद रखेंगे। चलिए उसका उद्घाटन हुआ था, ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसका उद्घाटन हुआ था अट्ठारह अप्रैल, अट्ठारह अप्रैल नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, नाइनटीन फोर्टी सिक्स में इसका उद्घाटन हुआ था, याद रखेंगे, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए where was the first international conference on environment held, यानी पर्यावरण सुरक्षा के लिए सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था 1992 में हुआ था, और ये हुआ था आपका, अ, 1992 में, ये हुआ था स्टॉकहोम में, ठीक, कहाँ हुआ था? स्टॉकहोम में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है मेरे पास, मेधा पाटेकर का नाम with which movement is Medha Patkar name attached, यानी किस नाम से, यानी किस आंदोलन से जुड़ा हुआ है मेधा पाटेकर का नाम? चिपको आंदोलन या तेहरी बांध मूवमेंट या भूदान मूवमेंट या सेव नर्मदा मूवमेंट। तो इसका मेधा पाटेकर का नाम आप लोग सुने होंगे, ये नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़े हुए थे, नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक है। <clears throat> ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, where was the earth summit on environment, environment held in 1992, यानी कि उन्नीस सौ बिरानवे में पर्यावरण पर पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था पृथ्वी सम्मेलन? यह हुआ था रियो डी जेनेरियो में, और ये हुआ था 3 से 14 जून के बीच में। कब हुआ था? 3 से 14 जून के बीच में हुआ था, 1992 में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में हुआ था, जिसमें कि 108 राष्ट्राध्यक्ष भाग लिए थे, 108 राष्ट्राध्यक्ष, राष्ट्राध्यक्ष भाग लिए थे, ठीक, 108 राष्ट्राध्यक्ष। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें किस समझौता, किस समझौता का which agreement concern Indo Pak relationship, किस समझौता का भारत पाक संबंधों से सरोकार है, मतलब किस समझौता से? तो ये पंचशील है, कोलंबो है या शिमला है? तो देखिए इसका आंसर होगा ये शिमला समझौता। शिमला समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, और ये हुआ था 2 जुलाई 1972 को। कब हुआ था? 2 जुलाई 1972 को हुआ था, ठीक, शिमला समझौता। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप, ये है तमिलनाडु में कौन सी क्षेत्रीय पार्टी सक्रिय है? तो अन्ना डी एम के। अब देखिए अन्ना डी एम के का अन्ना द्रमुक भी बोला जाता है, ऑल इंडिया अन्ना द्रमुक मुनंग कड़गम एक क्षेत्रीय पार्टी है, है ना। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इस क्वेश्चन में है Rashtriya Janata, in which state of India is Rashtriya Janata Dal active, यानी राष्ट्रीय जनता दल एक्टिव किस राज्य में है, किस स्टेट में है। तो हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं, राजद, है ना, राजद बोलते हैं। जिसका चिन्ह, चुनाव चिन्ह क्या है, चुनाव चिन्ह है लालटेन, है ना, चुनाव चिन्ह क्या है, लालटेन। और ये किस राज्य से है, बिहार से है। ये किस राज्य से है, बिहार से है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, देख लीजिए। चलिए अगला है आपका ये जेके ऑनलाइन टिप्स मेरा चैनल है फ्रेंड, और आप भूलेंगे नहीं मेरा चैनल को लाइक करने, वीडियो को शेयर करने और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए तो करने के लिए भूलेंगे नहीं, ठीक है। हम इसी तरह से आप लोगों को प्रोवाइड करवाते रहेंगे वीडियो। धन्यवाद फॉर वॉचिंग, थैंक्स।